आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ शुभांगी। तो आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में भारत का धमाकेदार प्रदर्शन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इकतीसवें वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में 11 गोल्ड, 5 रजत और 10 कांस्य पदक जीतने और रिकॉर्ड तोड़ प्रदर्शन के लिए भारतीय एथलीटों की सराहना की है। पीएम मोदी ने इस उपलब्धि के लिए खेल में भाग लेने वाले एथलीटों, परिवारों और कोचों को बधाई भी दी। पीएम मोदी ने कहा कि खिलाड़ियों का यह शानदार प्रदर्शन उनके अटूट समर्पण का प्रमाण है। पीएम मोदी ने इस बात पर भी जोर दिया है कि उन्नीस सौ उनसठ में वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स शुरू होने के बाद से इस खेल में भारत का यह सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। पीएम मोदी ने ट्वीट करते हुए कहा, खेल में ऐसा प्रदर्शन जो भी भारतीयों को गौरवान्वित करेगा। देश के अविश्वसनीय खिलाड़ियों को सलाम जिन्होंने देश का गौरव बढ़ाया और आने वाले खिलाड़ियों को प्रेरित किया। पीएम मोदी ने की गेम्स में भारतीय खिलाड़ियों ने रिकॉर्ड 26 पदक जीते। पीएम ने एक अन्य ट्वीट में कहा है कि खुशी की बात है कि उन्नीस सौ उनसठ में वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम शुरू होने के बाद से भारत ने कुल 18 पदक जीते हैं और इस साल 26 पदकों की अनुकरणीय उपलब्धि वास्तव में उल्लेखनीय है। खेल में यह शानदार प्रदर्शन हमारे खिलाड़ियों के अटूट समर्पण का प्रमाण है। मैं इस उपलब्धि के लिए सभी खिलाड़ियों और उनके परिवार, कोच को बधाई देता हूं और आगामी टूर्नामेंट के लिए शुभकामनाएं देता हूं। बता दें कि इस खेल में मेडल हासिल करने के मामले में भारत सातवें स्थान पर रहा है। खेल का आयोजन 28 जुलाई से 8 अगस्त तक पीपुल्स रिपब्लिकन ऑफ चाइना के चेंगदू में आयोजित किया गया था। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में भारत का पिछला सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन ग्वांगझू 2015 में आया था, जहां भारतीय एथलीटों ने 5 पदक जीते थे। इनमें एक गोल्ड, एक रजत और 3 कांस्य पदक शामिल थे। वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स में भारत ने करीब 230 एथलीटों ने हिस्सा लिया था। इस बार के गेम्स में राइफल निशानेबाज ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर 4 पदक जीतने के साथ भारत की ओर से सबसे सफल एथलीट रहे। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। महाराष्ट्र गोवा के सांसदों के साथ पीएम मोदी की बैठक, 2024 लोकसभा चुनाव के लिए दिया ये मंत्र। कस्बा चुनाव 2024 की तैयारियों के मद्देनजर प्रधानमंत्री इंडिया के सांसदों के साथ लगातार बैठक कर रहे हैं। इसी कड़ी में उन्होंने मंगलवार को महाराष्ट्र और गोवा के सांसदों के साथ बैठक की। प्रधानमंत्री मोदी ने सांसदों के साथ एक घंटे से ज्यादा वक्त बिताया। पीएम के साथ टेबल पर गृह मंत्री अमित शाह और शिवसेना सांसद राहुल शेवाले मौजूद थे।
मुख्य तौर पर बैठक में प्रधानमंत्री ने महाराष्ट्र और गोवा के सांसदों के साथ एकीकृत होकर आगे बढ़ने और एक गठबंधन के तौर पर एनडीए को आगे बढ़ाने के ऊपर फोकस किया। पीएम ने कहा कि आज का गठबंधन निजी स्वार्थ के ऊपर बना है, जबकि एनडीए के निर्माण में स्थायित्व और त्याग के आधार पर रहा। पीएम ने और क्या कहा? पीएम ने कहा कि एनडीए के हमेशा से बेहतर परफॉर्मेंस करने की कोशिश किया। 2014 से लेकर लगातार एनडीए गठबंधन से अलग होने तक SHIV SENA का मुखपत्र सामना लगातार हम पर हमले किए, लेकिन एनडीए या बीजेपी के तरफ से हमने कुछ नहीं कहा। उन्होंने कहा कि एनडीए के साथी के तौर पर ये हमारा विनम्रता रहा है कि हमने उन्हें कुछ बोला नहीं और हमेशा काम और जनता के बेहतरी पर फोकस किया। पीएम ने कहा कि महाराष्ट्र आधुनिक भारत की विकास यात्रा में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट राज्य है। हम सभी महाराष्ट्र और देश को समृद्धशाली बनाने के लिए जमकर काम करेंगे। पीएम ने कहा कि महाराष्ट्र में हम गठबंधन के तीनों साथी मिलकर काम कर आगे बढ़ेंगे और सभी लोगों से कनेक्ट बनाकर रखेंगे, यही कोशिश होनी चाहिए। बैठक में गृह मंत्री अमित शाह ने मोदी सरकार की विकास यात्रा से संबंधित मुद्दों को जन जन तक पहुंचाने को कहा और इस बाबत एक प्रेजेंटेशन भी दिया गया। प्रधानमंत्री मोदी ने नेहरू से लेकर देवेगौड़ा की सरकार तक का उदाहरण देते हुए कहा कि कांग्रेस गठबंधन सत्ता हथियाने के लिए हुआ है, जबकि एनडीए ने त्याग और स्थायित्व के लिए काम किया। कांग्रेस ने सदा खुद की अहमियत को बल दिया, जबकि एनडीए ने बीजेपी ने साथी और सहयोगी दलों को बढ़ाया और मौका दिया। चाहे पंजाब हो या बिहार या फिर महाराष्ट्र, हमने एनडीए घटक दलों को भरपूर बढ़ने का अवसर दिया। पीएम मोदी ने कहा कि महाराष्ट्र में भी हमारा गठबंधन सिर्फ विकास के लिए है, जबकि दूसरे तरफ का गठबंधन में कोई अब तक स्पष्टता नहीं है। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए play store MNS news T S download करें। इंस्टा, ट्विटर, हाईकुक, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं। W W dot M N S news T dot com पर फिलहाल वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए MNS NEWSTV पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।